So hello guys, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके YouTube channel flyingshorthandzone में। सो गाइज, आज हम बात करेंगे Navodaya Vidyalaya Samiti, ठीक है, NVS। और आप तकरीबन हर साल इसकी वैकेंसी देखते हैं कि इसमें टीचिंग पोस्ट की वैसे मैक्सिमम पोस्टें आती हैं और नॉन टीचिंग की थोड़ी कम, क्योंकि देखिए जितने भी कॉलेजेस हैं आपके या इंस्टीट्यूट्स हैं या स्कूल है या कोई स्कूल की संगठन है, उनमें जो नॉन टीचिंग पोस्टें हैं या एक्स कैडर भी आप उन्हें कह सकते हैं, तो उनमें प्रमोशन जो है वो इतना खास नहीं होता। और आप उनके ग्रेड पे पे भी नज़र डालेंगे तो प्रमोशन होने के बावजूद भी आपको designation as equivalent to central government, Delhi government या किसी भी स्टेट गवर्नमेंट के बराबर तो मिल जाएगा, लेकिन आपका एक्चुअल जो पे फिक्सेशन है वो उतना इक्विवेलेंट नहीं होगा। तो उसके हिसाब से ये डिपार्टमेंट थोड़ा सा वीक है। बट फिर भी ये Notification है 2023 का, सत्ता सात हज़ार के आसपास वैकेंसी 2023 में अपडेट हुई है इस Notification के अकॉर्डिंग, तो हो सकता है आपको जल्द इसकी वैकेंसी देखने को मिले। तो चलिए बात करते हैं कि इसके Notification में किन किन पोस्टों पे क्या क्या रिक्रूटमेंट रूल्स हैं। आरओ कैडर इन्हें कहते हैं, हेडक्वार्टर या आरओ कैडर आप कह सकते हैं। तो ये नॉन टीचिंग पोस्टों में आता है। इसमें जो जनरल वैकेंसी आप कह सकते हैं, जो हर कोई अप्लाई कर सकता है मैक्सिमम, तो उसमें आपका sex, assistant section officer, personal assistant, computer operator और स्टेनोग्राफर की पोस्ट इनमें से शामिल है। तो ये रूल 2023 का है। तो चलिए बात करते हैं सबसे शुरुआत से। तो पहली पोस्ट है आपकी स्टेनोग्राफर की। तो देखिए जो टोटल पोस्ट है 49, ये आपकी 2023 में इस Notification के अकॉर्डिंग सैंक्शन हुई है। लेवल आपका 25,500, हर जगह जो सेम पे है स्टेनोग्राफर का वही दिया जाएगा, इसमें भी 2400 ग्रेड पे के साथ। एज लिमिट आपकी 18 से 27 रहेगी। और अगर आप किसी सेंट्रल गवर्नमेंट या ऑटोनोमस बॉडी में वर्किंग है तो आपको एज रिलैक्सेशन पाँच साल का दे दिया जाएगा। बाकी जो एस सी एस टी वगैरह होते हैं उनके लिए जो भी नॉर्म्स हैं डीओपीटी के अकॉर्डिंग वो दिया जाएगा। चलिए, इसमें जो बेसिक क्वालिफिकेशन है यानी कि एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपका टेन प्लस टू और एट्टी वर्ड्स पर मिनट की आपकी शॉर्ट हैंड। ये शॉर्ट हैंड हिंदी और इंग्लिश दोनों में चॉइस है, आप किसी भी लैंग्वेज में देना चाहे दे सकते हैं, ठीक है। ऑल इंडिया पोस्ट है और ट्रांसफरेबल पोस्ट है, ऐसा नहीं है कि आपको एक स्टेशन मिला आप दोबारा दूसरे स्टेशन पे नहीं जाएंगे, ऐसा नहीं है। तो ये ऑल इंडिया पोस्ट है जैसे केवीएस है उसके हिसाब से। चलिए आप बात करते हैं आपका, और ये हंड्रेड परसेंट ओपन कॉम्पिटिटिव एग्जाम से होता है, ठीक है। अब आता है आपका कंप्यूटर ऑपरेटर। इसमें आठ पोस्टें हैं, सेम पच्चीस हज़ार पाँच सौ बेसिक लेवल चार, आठ पोस्टें हैं, ठीक है। अट्ठारह से तीस इसमें है, पाँच रिलैक्सेशन आपको दिया जाएगा साल का अगर आप किसी एम्प्लॉय हैं किसी उसमें डिपार्टमेंट में। इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपकी B C A, B S C, computer science, I T, ठीक है, या B tech B E computer science, यानी कंप्यूटर साइंस में आपका ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है, ठीक है।
दो साल का प्रोबेशन और Direct recruitment होगा इसमें, ठीक है। डेपुटेशन भी हो सकता है, ठीक है। चलिए अब इसके बाद आपकी पोस्ट आती है Personal Assistant की। देखिए ये एन NVS है और आप देखिएगा इसमें 25 वैकेंसी है Personal Assistant की 2023 की सैंक्शन पोस्टों में, जो आपकी देखने को मिलेगी आने वाले टाइम में अगर वैकेंसी आती है तो। लेवल आपका सिक्स है, पैंतीस हज़ार चार सौ। अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हैं तो जो भी लेटेस्ट Notification है उसके हिसाब से पच्चीस हज़ार पाँच सौ के बाद पैंतीस हज़ार जो चार सौ है, यानी कि लेवल सिक्स आपको पाँच साल के बाद एन एफ एफ जी मिलता है, ठीक है, नॉन फंक्शनल सिलेक्शन ग्रेड। लेकिन इसमें ये वास्तव में एक पोस्ट है, ठीक है, यानी कि डेजिग्नेशन आपको सेम मिला, ग्रेड पे ग्रेड पे कम मिला। इसमें छियालीस सौ बयालीस सौ है, आप सेंट्रल गवर्नमेंट में होंगे तो कई जगह बयालीस सौ भी है और कई जगह छियालीस सौ है, कई जगह बयालीस सौ है, ठीक है। कुछ डिपार्टमेंट है सेंट्रल गवर्नमेंट जिसमें बयालीस सौ आपको देखने को मिलेगा। चलिए इसके बाद आप में इसमें जो है ये सीनियरिटी बेसिस पे होगा, ठीक है, और सीनियरिटी बेसिस पे होगा यानी कि आपका आ, जो भी डीपीसी बैठती है उसके हिसाब से होगा। देखिए 10 साल की सर्विस के बाद, 10 साल की सर्विस के बाद आपको 2400 से 35,500 बेसिक का जंप मिलेगा 10 साल के बाद, जो सेंट्रल गवर्नमेंट में आपको 5 साल के बाद मिलेगा। तो बहुत बड़ा एक, एक तरीके से बहुत कमज़ोर सा एक प्रमोशन है ये, ठीक है। तो मेरे हिसाब से बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। अगर आप में कैलिबर है तो सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट किसी में जाना चाहिए, ठीक है। इसमें तो बिल्कुल नहीं मैं मानता कि इतना अच्छा प्रमोशनल एस्पेक्ट है। चलिए 55 वैकेंसी आपकी असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर एएसओ जो Direct recruitment में भी है, 23 से 33 साल आपकी एज रहेगी तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। Age relaxation as per the rule आपको दिया जाएगा। दूसरा, आपके पास ग्रेजुएशन की degree plus three years of experience किसी भी सेंट्रल ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन में होना चाहिए। अच्छा, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर मोस्टली आपका 4600 ग्रेड पे का होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट में भी और दिल्ली गवर्नमेंट में भी, लेकिन इसमें 42 ग्रेड पे, ठीक है, 4200 यानी कि 35,400, तो बहुत कमज़ोर grade pay plus designation high. तो मेरे हिसाब से मैं इसको स्किप करूंगा, कभी सजेस्ट नहीं करूंगा। अगर आप ऑलरेडी गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं किसी में तो उसी में रहें, बट अगर आपके पास जॉब नहीं है तो वेल एंड गुड। तो ये असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का था। तो इस तरीके से और भी कुछ पोस्टें हैं जो अगर आपको लगती हैं आप उस कैटेगरी में हैं तो आप इस रिक्रूटमेंट नोटिस को देख सकते हैं, ठीक है। सो गाइज, अगर ये इन्फॉर्मेशन, ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।